कोई व्यक्ति किसी की property में 12 सालों तक रहता है वो peacefully रह रहा है यानि कि जो owner है वो उसको निकालता नहीं है openly रहता है यानि मालिक उसको बाहर निकलने के लिए नहीं बोलता continuously रहता है 12 सालों तक रहता है तो वह उस property का मालिक बन जाता है यहां पर मैं rent agreement वगरा की बात नहीं कर रहा हूं वहां पर तो condition लगी होती है पर अगर कुछ भी agreement नहीं है कोई document नहीं है और person 12 सालों तक non-stop continuously उस property में रह रहा है उसको enjoy कर रहा है और जो मालिक के owner है वो उस person को property खाली करने के लिए नहीं बोलता तो 12 सालों के बाद वो व्यक्ति जो property में रह रहा है वो उसका मालिक बन जाएगा कानून की नजल में इसको बोलते है एडवर्स possession इस पर मैंने detailed video बनाई हुए अगर आप देखना चाहो तो channel को like share and subscribe करके video देख सकते हो